Uttar Pradesh के सोनभद्र में विकास के नाम पर जनता के पैसे को सरेआम लूटा जा रहा है, जिसकी बानगी आपके सामने है। दरअसल ये रोड चौपन विकास खंड के बर्दिया गांव का है, जहां पिछले कुछ दिनों से गांव में सी सी रोड का निर्माण जारी है, लेकिन सड़क की खराब गुणवत्ता के चलते जब ग्रामीणों ने उसका विरोध किया तो ठेकेदार ने काम ही बंद कर दिया, जिसके चलते निर्माणाधीन रोड जस के तस यूं ही पड़ी है। ग्रामीणों का आरोप है कि रोड मानक के अनुरूप नहीं है। ठेकेदार अधिकारियों की मिलीभगत से लगातार रोड में घटिया सामग्री लगाकर लूट कर रहे हैं।
काफ़ी दिनों से सोलिंग गिरा रखे हैं लोग, यहाँ से आवागमन के लिए बहुत दिक्कत हो रही है, जिससे हम लोग फोर व्हीलर से आराम से जा सकते थे, आ सकते थे। अभी हाल में ही पड़ोस के ही एक महिला की तबीयत गड़बड़ा गई थी रात में, जो कि हम लोग को ले जाने में बड़ी तकलीफ हुई। ये रोड से घुमा के हम लोग को कच्ची रोड से पाँच किलोमीटर घुमा के तो अस्पताल ले जाना पड़ा, जो कि ये रास्ता शॉर्टकट पड़ती है। हम लोग को दो किलोमीटर अस्पताल, सरकारी अस्पताल पहुँच जाते हैं सोमदारी। ये ठेकेदार का बहुत बड़ी लापरवाही है और कहीं ना कहीं अधिकारियों का भी लापरवाही है, क्योंकि ये जांच नहीं करते हैं, कोई टेंडर दे देते हैं, छोड़ देते हैं, किसी मनमानी करते हैं ठेकेदार।
कभी मौके पे आए हैं अधिकारी?
कभी नहीं आए हम उनको मुख्य अधिकारी।
ग्रामीणों के अनुसार लगभग सात करोड़ इक्यावन लाख की लागत से तैयार हो रही सी सी रोड में बड़े पैमाने पर घटिया सामग्री का इस्तेमाल होते हुए देखा जा रहा है। मानक तो सिर्फ कागजों पर ही नजर आ रहे हैं, लेकिन धरातल पर मानक के विपरीत काम हो रहा है। फिलहाल मामले में अधिकारियों ने जांच कराकर कार्रवाई करने की बात कही है। सोनभद्र से नमन सत्य न्यूज के लिए अनुज जायसवाल की रिपोर्ट।